RCB ने जिस खिलाड़ी को बाहर का रास्ता दिखाया, उसी खिलाड़ी ने RCB को एक अच्छा सबक सिखाया। और दोस्तों, वो खिलाड़ी है कौन? वो खिलाड़ी है Finn Allen, जो कि NEW ZEALAND के ओपनर हैं और उन्होंने तीसरे टी ट्वेंटी I में Pakistan के खिलाफ एक जबरदस्त रिकॉर्ड तोड़ पारी खेल दी। बासठ गेंदों में एक सौ सैंतीस रन बनाए, पांच चौके लगाए, सोलह छक्के लगाए और दो सौ बीस दशमलव नौ सात के स्ट्राइक रेट से एक धुआंधार पारी खेल दी। साथ ही साथ वर्ल्ड रिकॉर्ड भी बनाए। पर लेकिन अगर आप बात करें RCB को, तो उन्होंने सबक सिखा दिया, क्योंकि RCB का वो हिस्सा रहे थे साल दो हज़ार इक्कीस से दो हज़ार तेईस तक, पर लेकिन उनको ग्यारह में मौका कभी भी नहीं दिया था RCB ने। स्क्वाड का वो पार्ट रहे थे, जबकि जॉश फिलिप की जगह पर, यानी जोशुआ फिलिप की जगह पर वो Finn Allen को लेकर आए थे। उनके बेस प्राइस पर ही जोशुआ फिलिप को उन्होंने रिलीज किया था बीस लाख में, और बीस लाख में ही Finn Allen को उन्होंने जोड़ लिया था। खैर, फिर भी दो हज़ार इक्कीस से दो हज़ार तेईस तक RCB ने Finn Allen को अपने स्क्वाड में रखा, पर लेकिन ग्यारह में मौका नहीं दिया। और एक पूरे तरीके से Finn Allen ने बता दिया है, RCB को करारा जवाब दे दिया और उनके क्रिटिक्स को जवाब दे दिया है करारा कि लगातार जो Finn Allen है आक्रामक बल्लेबाजी के लिए जाने जाते हैं, वो कभी बड़ी पारी खेल नहीं पाते और once in a blue moon आकर बड़ी पारी खेल देते हैं और लगातार जो है वो कंसिस्टेंटली परफॉर्म नहीं कर पाते। तो उन सभी क्रिटिक्स को भी करारा जवाब दे दिया एक तरीके से दोस्तों Finn Allen ने। पिछले कुछ टाइम से जरूर फॉर्म में नहीं चल रहे थे और आक्रामक बल्लेबाजी के चक्कर में वो जल्दी आउट हो रहे थे, पर लेकिन इस पारी ने सबको शांत कर दिया है Finn Allen की। पर लेकिन बात करें RCB की, तो क्या आपको लगता है कि दोस्तों क्या उनको रिग्रेट हो रहा होगा Finn Allen को बाहर करना, रिलीज करना? ipl 2024 का दोस्तों अभी हाल ही में जो मिनी ऑक्शन हुआ था उसमें Finn Allen ने, उनका बहुत ही कम बेस प्राइस था, उन्होंने भी जो है अपने नाम की बोली रखवाई थी, उन्होंने भी अपना नाम दर्ज किया था ऑक्शन में, पर लेकिन किसी ने भी पिक नहीं किया था Finn Allen को। तो उन सबको भी जो कि ऑक्शनियर्स थे उनको भी कहीं एक तरीके से करारा जवाब दिया यहाँ पर Finn Allen ने। एक सौ सैंतीस रनों की पारी तो खेल दी उन्होंने दोस्तों, पर लेकिन उनके रिकॉर्ड्स की बात करें जो उन्होंने बड़े रिकॉर्ड्स बनाए हैं, वो रिकॉर्ड है कि सोलह छक्के लगा दिए हैं दोस्तों उन्होंने अपनी इस पारी में। और उनसे पहले हजरतुल्लाह ज़ज़ई हैं अफगानिस्तान के, जिन्होंने सोलह छक्के लगाए थे टी ट्वेंटी इंटरनेशनल्स में, पर लेकिन वो अभी पहले पायदान पर है और दूसरे नंबर पर Finn Allen आ चुके हैं। पर लेकिन दोनों ने छक्कों के मामले में बराबरी कर ली, यानी सोलह सोलह छक्के दोनों के हो गए हैं। पर लेकिन अगर आप हजरतुल्लाह ज़ज़ई की बात करें तो उनके बासठ गेंदों में एक सौ बासठ यानी एक सौ साठ प्लस रन थे, पर यहाँ पर एक सौ सैंतीस रन है, इसी वजह से नंबर दो पर है। और जो हजरतुल्लाह ज़ज़ई है उनके चौके भी ज्यादा थे, यानी ग्यारह चौके थे, यहाँ पर इनके पांच चौके हैं और सोलह छक्के हैं। तो इस मामले में तो खैर उन्होंने रिकॉर्ड यहाँ पर बना ही दिया है। पर लेकिन NEW ZEALAND के ऐसे पहले बल्लेबाज हैं जिन्होंने सोलह छक्के लगाए हैं किसी टी ट्वेंटी या इंटरनेशनल पारी में या टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मुकाबले में। पर लेकिन एक बड़ा रिकॉर्ड और एक बड़े नाम को जो Finn Allen ने पीछे किया है वो है Brendon McCullum. Highest individual T twenty score by any New Zealand बैटर ब्रेंडन मैकुलम के नाम था हाईएस्ट इंडिविजुअल स्कोर, जो कि था 123 रन। अब यहाँ पर एक रन बना दिए Finn Allen ने, तो उनका भी रिकॉर्ड तोड़ दिया। एक बड़े दिग्गज ब्रेंडन मैकुलम को भी उन्होंने पीछे छोड़ दिया। तो लगातार फिलहाल के लिए वाह वाही तो हो रही है न्यूजीलैंड टीम की, पर लेकिन Pakistan की हर जगह पर जाकर आलोचना हो रही है। पांच मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज वो हार चुकी है, फिलहाल तीन जीरो से पीछे चल रही है। अपनी राय Finn Allen की बल्लेबाजी के बारे में और क्या RCB को रिग्रेट होगा Finn Allen को रिलीज करना, उसके बारे में कमेंट सेक्शन में दोस्तों जरूर बताएं। फिलहाल अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही।